पेड़ पौधे घर में लगाने से जहाँ हरियाली आती है, पेड़ पौधे घर और बाहर दोनों के वातावरण को शुद्ध रखते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर को सजाने और उनकी रौनक बढ़ाने के लिए हमारे द्वारा लगाए गए पौधे आपको कंगाल बना सकते हैं? जी हाँ, क्योंकि vastushastra के अनुसार कुछ ऐसे पेड़ पौधे जो होते हैं जिनका सीधा संबंध आपके भाग्य, दुर्भाग्य और घर में खुशहाली से होता है। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे प्लांट्स के बारे में जो दिखने में तो बहुत सुंदर होते हैं, लेकिन घर में दुर्भाग्य लेकर आते हैं। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। मेरे YouTube channel Satvik Mann में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आपके घर परिवार में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहे। तो चलिए जानते हैं कौन से हैं वो प्लांट्स। सबसे पहले हम बात करते हैं पीपल का पेड़। पीपल का पेड़ जो कि काफ़ी शुभ माना जाता है और सनातन धर्म में इसकी पूजा की जाती है, लेकिन पीपल के पेड़ को घर के अंदर या बाहर लगाने से मना किया जाता है। अगर आपके घर में कहीं पर भी पीपल का पेड़ उग गया है, क्योंकि पीपल का पेड़ ऐसा होता है घर में या छत पर कहीं भी उग जाता है, तो इसको उखाड़ कर फेंकना नहीं है। इसको उखाड़ कर कहीं पर भी मंदिर में या कहीं आपके खेत या खाली जगह हो, वहाँ पर आप इस पीपल के पेड़ को लगा दीजिए। कोई भी ऐसा प्लांट जिसमें कांटे हों घर में नहीं लगाना चाहिए। कांटेदार प्लांट घर में लगाने से नकारात्मक ऊर्जा आती है और घर में परेशानी की वजह बनते हैं। कांटेदार प्लांट घर में लगाने से कलह कलेश होता है, इसीलिए गुलाब को छोड़कर कैक्टस या और कोई भी कांटेदार वृक्ष है तो उसको घर में नहीं लगाना चाहिए। हालांकि गुलाब एक अपवाद है क्योंकि गुलाब में कांटे होते हैं, लेकिन फिर भी गुलाब को घर में लगाने से मना नहीं किया जाता। आंवले का वृक्ष घर में ज़रूर लगाना चाहिए क्योंकि आंवले के वृक्ष में नारायण, कुबेर और लक्ष्मी साथ साथ निवास करते हैं। यहाँ पर हम बात करते हैं एक बेलपत्री के प्लांट की। देखिए, बेलपत्री के प्लांट में भी शंकर और पार्वती निवास करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बेलपत्री के पेड़ को घर में नहीं लगाया जाता, ना ही घर के बाहर लगाया जाता है। इसीलिए अगर आपके घर के पास पास बेलपत्री का प्लांट है या आप लगाना चाहते हैं तो उसको अपने खेतों में, खाली जगह कहीं मैदान में या आप मंदिर में उसको लगा सकते हैं। इमली का पेड़ देखने में तो बहुत सुंदर होता है, लेकिन कहते हैं कि इमली के पेड़ पर बुरी आत्माओं का वास होता है, जिसके कारण घर में नकारात्मक शक्तियों का वास रहता है, घर में बीमारियां लगी रहती हैं और आपसी रिलेशन में खटास आती है। इसीलिए इमली का पेड़ घर में लगाने से मना किया जाता है। मेहंदी को वैसे तो हम शुभ कार्यों में यूज़ करते हैं और बहुत से लोग इसे घरों में भी लगाते हैं, क्योंकि मेहंदी हम हाथों में भी लगाते हैं और आजकल बालों में भी कंडीशनर के लिए मेहंदी सबसे ज़्यादा लगाई जाती है। लेकिन फिर भी वास्तु के हिसाब से मेहंदी का प्लांट घर में लगाना अशुभ माना जाता है, इसीलिए मेहंदी का प्लांट घर में लगाने से बचना चाहिए। सूखे हुए प्लांट या मरे हुए पौधे भाग्य में बाधा डालते हैं। बहुत से लोग क्या करते हैं, जो गिफ्ट में हमें बुके मिलते हैं, फ्लावर्स मिलते हैं, उनको घरों में सजा लेते हैं और वो काफ़ी दिन तक सूखे हुए ऐसे ही लगे रहते हैं। अगर आपको कहीं से बुके मिला है और आपने घर में सजाए हुए हैं और वो सूख चुके हैं तो उन्हें तुरंत वहाँ से हटा देना चाहिए, क्योंकि सूखे हुए प्लांट घर में लगाना अपशगुन माना जाता है। आजकल पॉटेड प्लांट्स जो कि लटकाने वाले पौधे होते हैं उन सबका काफ़ी ट्रेंड है, लेकिन वो प्लांट चाहे छोटे हो या बड़े, ध्यान रखें कि घर की उत्तर और पूर्व की दीवारों पर वो गमले लगाने नहीं चाहिए। इसीलिए पॉटेड प्लांट्स को लगाते समय दिशा का ज़रूर ध्यान रखें। केला, नींबू का पेड़ घर में ना लगाएं। वास्तु के अनुसार जिस घर में ये पेड़ होते हैं उस घर के मालिक का विकास रुक जाता है।
तो ये थी एक छोटी सी जानकारी कि कौन से प्लांट घर में नहीं लगाने चाहिए, किन प्लांट को लगाने से घर में निगेटिविटी आती है। तो उम्मीद करती हूँ दी गई जानकारी आप सबके लिए लाभदायक होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए फ्रेंड फैमिली के साथ में। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मैं आपके लिए ऐसे छोटे छोटे उपाय लेके आती हूँ जो आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, राधे राधे।